कर दोस्तों मेरे यूटूब चैनल ऐसे हाडवेर में आपका स्वागत है तो एक छोटा सा जानकारी देना चाहूंगा इंची टेप के बारे में जो कारपेंटर भाई होते हैं और सभी मिस्त्री लोग होते हैं तो वो कैसा जिसको माप करते हैं नाप करते हैं मेजर का आपको त्ोड़ी सा नौलीच देना चाहूंगां दोस्तों 12 इंची को एक फिट बोलते हैं और दोस्तों नीचे यह सेंटी मीटर दीए रहते हैं किसो इसको फोध बोरते हैं जिस वह देखाना चाहूंगा तो यह एक फोधे यह दो है ये तीन फूट है ये चार फूट हो गया पॉई अफ यह और आठ फूट को एक इंच बोलते हैं दोस्तों हम लोगों की कांट्र टार-पैंटर लोगों की भासा में और 1981 सबाख अब ये अपना a полез दूश्तों ये देख की बिंडो तो बिंडो की साइज में कोई भी ले सकता हूं लेकिन रेगुलर साइज यह ही रहती है सभी माकानों की संथिंग चारवाई ते नहीं तो उसका आज में माटेरियल लेका लूँगा वीडियो के लास तक बने रही है चैनल में नहीं है आप लोग तो चार शेट दोस्तों इसकी चोड़ाई है जो गो चार फिट है बिंडो की मैंने जो कि यहां पास लिखा है इस स्टाटिंग में ही अपनको चार फाई तीन का मटेरियल लेका ला है दोस्तों मान लीजी कि यह आपका घर है घर में चार फाई तीन का विंडो के साइज निकला है अब अब अपनको इसके अंदर का सभी ग्लास रवाड एसी रवर सब क में आपाई रहा है मैं अब पूरी बंडू बनाए दे रहा हूं स्लाइडर श्लाइडिंग बंडू जिसे आप लोग गौंबी स्लाइडिंग भी बोलते हैं कि सबसे पहली यही बनाए दे रहा है पूरी बंडू समझने में बहुत आफानी होई कि अब आफान बोलते हैं यह टॉप होती है यह टॉप होती है और यह टॉप दोस्तों स्लाइडिंग बंडू में कि वहल इंक ही जगा बॉटम लगती है जहां अपन को नीची साड़ यहां पन को पल्ले या फ्रेम सरकाने हैं होते हैं तो इसमें सेंटर डाले दिल ले रहे कि अब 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 आपको पूरी जानकाली दे रहा हूं इसमें क्या क्या माटेरियल लगा दुट मैं यह बतांगा कि जो नीचे का हिस्सा है यह तो इसको अपन बॉटम बोलते हैं मैं यह नाम इसलिए बता रहा हूं था कि आप यह आप मार्केट यह बिनडू का सामाल लेने तो यह बार्टेरियल का नाम बोलेंगे अपनी बिर्टो की साइच का तो आपको आशानी से मिल जाएगा कि अ कि इस बॉटम होगी और यह टॉप हो गई यह अ जो और पर यह दोस्तों नीचे लगा है ये वाला पाई तो इसको अपने एज स्एक्शन बोलते हैं है कि दो एज सेख्शन बौॲकम नहीं रहता है और वाली टॉप में रहता है अगल और में अपन को एन डाल लें पड़ते हैं और अभी ये वाला पच है तो बीच के लिए भी बिताई दो रहा हुँ भी च्ट को बोलते हैं पॉनरो मिलोग और यह तो बता ही चुका हुआ आपको कि यह लौख है और दोस्तों इसमें छोटे-चोटे गिरारी टी रहते हैं जो स्लाइड होते हैं इनको बोलते हैं गिरारी तो कुछ काणिटर भाई इसको रेडुसर बोलते हैं लेडुसर भे बोलते हैं इसको अननकी बॉलते हैं अब कुछ वेड्रिप कर दिदो बचाback यह तो आप समझ गए होंगे दोस्तों आप लोग इनको अपन ऐंगल वोलते हैं एंग आइंगल को इसी बलते हैं ये ये आटाइप को रہता है São और यहां से यह चारो तरफ पत्ती प्ति कोई बोलता है कोई एंगल बोलता है मतलब कोने को कभर करने के लिए रहता है अब सीधी बात इसका मटेरियल लगा लते हैं तो दूस्तों यह नीचे का बाटम है तो आपन चार फिट की बिंडू बना रहे हैं इसको नमबर इक डाले कि चार फिटीन को आधा ले लेना है जैसे तीन है तो हाइट तो अपनी तीन ही लगे कि दो बाटमें डिवाइट कर देना है काच अपन को ग्लास अपन कोई भी ले सकते हैं वो आपकी पसंद के उपर डेपेंड है जो भी ग्लास चाहिए तो दूस्तों चार का आधा किया तो अपने ये दो बचा और ये तीन तो दो वाइक इन के दो चाहिए अपन को ग्लास दो वाइक तीन के दो नंग या दो पीस जो भी बूलते हैं दो चाहिए होते हैं इसके बाद इसमें गिरारी फुट्रेक बिंडो में गिरारी अपन की चार पीस रहती है दो एक पल्ले म गिरारी चार नंग यह होगी गिरारी होगी उस्तों फिर इसके बाद लॉक है तो लॉक कभी नंग में नहीं मिलता है वो सेट आता है तो अपन को लॉक एक सेट कुछ लोग इसको पुछ लॉक भी बोलते हैं तो कन्फ्यूज मत होजे गए पुछ लॉक एक सेट हो गया अब सेट है इसमें दोस्तों और इसमें क्या वचा वचा हां इस कुरव की जानकारी बता दूं तो इसमें इसक्रूब आपने लगते हैं यहां जोइंट करने के लिए चार चार्णिया चाट इनटर लिए चार चुछ, सोला स्कूरू लगते हैं और की साज रहती है तेरा दूसरी तो 16 पीस यह हो गया है यह टोटल इसक्रू हो जाते इसके पैंच भी बोलते हैं जिसे यह पैंच हो चुके बैस के बाल इतना ही लगता तो इसमें एक चीज़ और रह गई है अपनी आट नूँ तस दूस्ते इसमें रह गया है एसी रवर्ड यह सिर फवर्ड काया बोलते हैं जो पल्ली रहते हैं के आउटर के तो उसमें जो सपोर्ट होते हैं उसको ऐसीर फ भल्ड इसक नुबकार आपन दालती है तो दोस्तो फाइनली यह है एक बंडू का मिटेरियल